आम चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहे हैं पार्टियां भी अपनी कमर कसनी शुरू कर चुकी है भले ही उत्रकंड में लोकसभा की पांच सीटे हैं लेकिन सियासी दलों के लिए एक एक सीट काफी एहम माइने रखती है पूर्व सीम हरिश रावत कभी पदियातरा निकाल तो कभी उत्रकंड के वेन्यनों के साथ लोगों को पार्टी दे कर लुबाने का प्रयास कर रहे हैं देहरदून में हरीश रावत ने मश्रूम पार्टी का आयूजन किया जहां कॉंग्रिस के तमाम कारिकरता और हरिदवार सीट से तमाम लोग इस पार्टी में शामिल हुए हा के दो गड़ वंधनों के बीच में उत्तरी प्रदेश सहुण बन गया है तो इसलिए उत्तरप्रदेश खुद भी नएआ रास्ता तलाश कर रहा है और राहूल गांधी जी के नेतुत्र में हम देश्ट के लिए भी नया रास्ता बना रहे हैं और उत्तर-प्रदेश में भ मुख्य मंत्री त्रिवेन सिंग रावत के पीम नरेंद्र मोदी की तुलना अमेडगर से करने के बयान पर हरीश रावत ने कहा कि भीम राव अमेडगर का अपमान बताया पहली बात तो यह है अमबेडगर कोई दूशा नहीं हो सकता गाधी कोई दूशा नहीं हो सकता जवालाल और इंद्रा गाधी कोई दूशा नहीं हो सकता अमबेडगर से मोदी जी की तुलना करना अमबेडगर जी का अपमान है त्रिवेन सिंग जी को कोई हक नहीं है कि वो ब वही प्रदेश कॉंग्रेस सचीव आशा टम्टा अलमोडा पहुंची और आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर कॉंग्रेस कारेकरताओं से मुलाखात की इस दोरान उन्होंने अलमोडा संसद्य सीट पर दावेदारी करने की बात कही मैंने अलमोडा छेतर से दावेदारी की है और बहुत पुकता तरीके से दावेदारी की है क्योंकि 2014 में भी मैंने दावेदारी की थी उस वक्क किनी वज़हों से मेरा नाम कंसीडर नहीं किया गया आम चुनाव के लिए सभी पार्टियां एडी चोटी का जोर लगा रही है लेकिन जीत किसकी होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा देहरादून से कुल्दी प्रावत और अलमोडा से निर्मल उप्रीति की रिपोर्ट